प्रभु जी, मैं एक ही विषय कहूँगा कि हमारी Odisha में हम लोगों के पास एक ही पूंजी है। एक समय था, आज कार्तिक के पवित्र पंचुक के समय में उन्हें कार्तिक की जो आखिरी पांच दिन जगन्नाथ संस्कृति में बहुत ही महत्व माना जाता है। ये अलग बात है कि जब आखिरी दिन हम फिर जब पंचू को पालन हो जाता हमारे वहाँ एक छाड़खाई है। अभी दो दिन में आप निश्चित रूप में इसकी चर्चा थोड़ा कर ही लोगे, शिव बाबू आपको चर्चा कराएंगे, क्योंकि हर एक बार आप एक नया चीज़ Odisha से भी सीख के जाओ। हम महीना भर जगन्नाथ जी के प्रति समर्पित रहते हैं। आपके वहाँ जैसे सावन होता है, हमारे वहाँ ऐसे कार्तिक मानते हैं और आखिरी पांच दिन तो कुछ नहीं खाते हैं, लेकिन छठवां दिन आप पूछिए मत। और कार्तिक मास कार्तिक महीने में हमारी और एक रिचुअल्स है कि थोड़े दिन में जी ट्वेंटी की कंक्लूडिंग सेशन में माननीय प्रधानमंत्री बाली जाएंगे। सदियों पहले यानी हजारों साल पहले यहीं से हमारी यहाँ की सृष्टि, यहाँ की व्यवसायी, यहाँ की उद्यमी दुनिया के कई हिस्सों में गए थे, विशेष करके आज की जो साउथ ईस्ट एशिया है वहीं पहुंचे थे। व्यवसाय हुई थी, कला, संस्कृति, साहित्य, सारे चीजों का लेन देन हुई थी, आदान प्रदान हुई थी। तब हम समृद्ध थे, लेकिन पिछले दो तीन सौ सालों में हमारी एक ही पूंजी है। हम कभी-कभी कहते हैं कि हमारे वहाँ आठ सौ साल पहले महाप्रभु जगन्नाथ जी की अभी का मंदिर बना है, उससे पहले लिंगराज महाप्रभु की उससे ऊंचा मंदिर बना है। हमारी धर्मपदों ने यानी Odisha की उन दिनों की कलाकारों ने कोणार्क जैसे सूक्ष्म कृति किया है, लेकिन वो तो सब आठ सौ हजार साल पहले की बात है। अभी मैं कहूँगा तो प्रभु जी और लक्ष्मी जी और कावेरी जी आप मेरे को हंसोगे यार, जिसकी पर कैपिटा इनकम यहाँ तक पहुंचा ये कहता है कभी हम बनाए थे। मैं इसको स्वीकार करने का अलावा हमारे पास कोई चारा ही नहीं, हम पास कोई विकल्प नहीं। लेकिन मैं आपको इतना कहूं कि पिछले दो तीन सौ सालों में अगर हमारे पास एक ही पूंजी बचा है तो हमारी ज्ञान बचा है, हमारी पढ़ाई का अभ्यास बचा है, हमारी साहित्य बचा है, हमारी भाषा बचा है, हमारी उस भाषा के माध्यम से हमारी आत्मविश्वास ही बचा है। मैं इसीलिए आपसे दि-, दिल की गहराई से कहता हूं कि आपको मैं इसीलिए आभार प्रकट करता हूं कि उस पढ़ने लिखने परंपरा को जो, जो दुनिया के सारे विशेषज्ञ, दुनियार सब विशेषज्ञ माने जितेବେଳେ गोटिए विषय सहमत, भारत एकविंश शताब्दीर नेतृत्व नब, भारत गोटिए ज्ञान आधारित नुआ अर्थनीति तियारी करिବ, भारत एक नॉलेज बेस्ड इकोनॉमी बन रहा है। भारत की मेडिसिन, भारत की आईटी, भारत की अन्य सर्विस इंडस्ट्री, भारत की फाइनेंशियल मैनेजमेंट की कैपेसिटी, भारत की लैंग्वेज की कैपेसिटी दुनिया में मान्यता आज मिल रहा है। यही प्रमाण है भारत 21वीं सदी में एक knowledge based society, knowledge based economy की रूप लेते दिख रहा है। ग्लोबल रिस्पॉन्सिबिलिटी, ग्लोबल सिटीजनशिप इसी माध्यम से हमारी जिम्मेदारी में आ गया है।